नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। सभी प्यारे मित्रों का welcome, अभिनंदन है टीटी परिवार, शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर पावर्ड बाई शिक्षा ही प्रकाश है। दोस्तों बात करने वाले हैं पर्यावरण की बात करेंगे, EVS की बात करेंगे, environment स्टडीज के NCERT के पैटर्न पर यह प्रैक्टिस सेट नंबर आपका फोर्थ है। सभी प्यारे मित्र कमेंट करें, फीडबैक करें। बात करेंगे टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, इस प्रैक्टिस सेट में बीस महत्वपूर्ण लाजवाब NCERT के पैटर्न पर आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट किए गए हैं। तो आइए देखते हैं सभी बीस प्रश्नों को। और दोस्तों बीस में से आपका स्कोर क्या है? क्या आपका स्कोर पंद्रह में से वाकई प्लस है? तो वाकई में आप जीनियस है। पंद्रह से कम है, अगर टेन प्लस है तो कोई बात नहीं है, आप भी जीनियस हैं, आप और जीनियस है आप और ठीक है, मेहनत करते हैं, मेहनत करते रहिए, सिलेक्शन सर्वोपरि होगा। आइए देखते हैं पहला प्रश्न आपके NCERT के पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट नंबर फोर का। पहला प्रश्न क्या कह रहा है? वन उत्पाद क्लस्टर बनाने की घोषणा किस राज्य ने की है? केरल, उड़ीसा, हरियाणा, मध्य प्रदेश। सभी कमेंट करेंगे, हर एक भाई बहन है अग्रणी जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक शिक्षिका बनना। वन उत्पाद क्लस्टर बनाने की घोषणा किस राज्य ने की है? आपका कमेंट क्या कहता है? जवाब आ चुका है दोस्तों, आंसर आ चुका है। हम ऑप्शन नंबर बी की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? ऑप्शन नंबर बी उड़ीसा की बात कर रहे हैं। वन उत्पाद क्लस्टर बनाने की घोषणा उड़ीसा राज्य ने की है। कोरोना वायरस महामारी के बीच उड़ीसा सरकार ने पहाड़ी और वन क्षेत्रों में आर्थिक गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए वन उत्पाद क्लस्टर बनाने की घोषणा की है। यह नवनिर्मित प्रश्न है, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, प्लेग टाइगर तितली का वैज्ञानिक नाम क्या है? मस्का होगा आपका, डेमोस्टिका, ऑक्सीमेंट, ट्यूनिफ्लोरम, डनास क्रिस्पस या इक्किस असिनस की बात करेंगे। जी हाँ, सभी पैरामीटर कमेंट करें। प्लेन टाइगर तितली का एक तितली है जो प्लेन टाइगर के नाम से इसका वैज्ञानिक नाम पूछा गया है और इसका वैज्ञानिक नाम क्या होता है? डनास क्रिस्पस होता है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अपना भी कमेंट फीडबैक करते रहें। जी हाँ, प्लेन टाइगर तितली का वैज्ञानिक नाम डनास क्रिस्पस है। यह नारंगी और गेरुए रंग की प्लेन टाइगर होती है तितली, जो पहाड़ी इलाकों को छोड़कर बाकी भारत में लगभग सभी जगहों में पाई जाती है, यानी पहाड़ी इलाकों में नहीं पाई, ऊंचाई पर नहीं पाई जाती है। और तितली ज़्यादातर अलग थलग उथले फूलों पर बैठती है, पंख फैलाकर धूप सेंकती है और इसके पंखों की लंबाई लंबाई जो है लगभग छः दशमलव सात सेंटीमीटर के आसपास होती है। तीसरा प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, चिपको आंदोलन का कर्नाटक में दूसरा नाम क्या है? वृक्ष मित्र आंदोलन, अपिको चालू वाली, पेड़ बचाओ अभियान या पेड़ और इंसान। सभी कमेंट करेंगे, सभी मेरे प्यारे प्यारे भाई बहन। जी हाँ, कमेंट आ चुका है, फीडबैक आ चुका है। चिपको आंदोलन का कर्नाटक में, देखिए कोई भी आपका टीटी एग्जाम हो, ऐसा हो नहीं सकता कि चिपको आंदोलन से, ठीक है, आपको पर्यावरण आंदोलन से प्रश्न आता हो, एक प्रश्न बनता ही बनता है, चाहे साधारण आए किसी भी तरह का है, लेकिन आएगा जरूर। इसीलिए चिपको आंदोलन का कर्नाटक में अपिको आंदोलन या अपिको चालूवाली के नाम से जाना जाता है। बी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
जिन्होंने बी ऑप्शन सी किया है, बहुत बहुत अच्छी बात है। और चिप अप्पिको आंदोलन की शुरुआत दोस्तों 1973 में शुरू की गई थी 1973 में। और चिपको आंदोलन 8 सितंबर 1981 को दक्षिण के कर्नाटक में सिरसी क्षेत्र में अप्पिको के नाम से यह प्रकट हुआ था। चौथा प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है, चिपको आंदोलन के प्रणेता कौन है? सुंदरलाल बहुगुणा, चंडी प्रसाद भट्ट, कल्याण सिंह रावत, गौरा देवी। सभी कमेंट करेंगे। जी हाँ, चिपको आंदोलन की जब भी बात की जाती, प्रणेता की बात की जाती, चंडी प्रसाद भट्ट की बात करेंगे। जी हाँ, चिपको आंदोलन के प्रणेता चंडी प्रसाद भट्ट हैं। यह आंदोलन की शुरुआत 1973 में, 1973 में तत्कालीन उत्तर प्रदेश और वर्तमान उत्तराखंड, जब यह, ठीक है, जब यह आंदोलन शुरू हुआ पहले उत्तर प्रदेश में, क्योंकि यह उत्तराखंड अलग नहीं था, लेकिन वर्तमान में उत्तराखंड के चमोली जिला के गोपेश्वर नामक स्थान से हुआ था। और इसमें आंदोलनकर्ताओं पेड़ों में चिपक कर, कर क्या है, चिपक कर उन्हें काटने से बचाते थे। और चंडी प्रसाद भट्ट गांधीवाद पर्यावरण थे। प्रश्न आ सकता है कि चंडी प्रसाद भट्ट थे कौन से? एक गांधीवादी पर्यावरण थे। उन्होंने सुंदरलाल बहुगुणा के साथ मिलकर वृक्षों वनों के साथ चिपको आंदोलन के प्रमुख कार्यकर्ता के रूप में काम किया, जिसके लिए यानी चंडी प्रसाद भट्ट को 1982 में समुदाय नेतृत्व करने के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया था। चंडी प्रसाद भट्ट को 1982 में समुदाय नेतृत्व करने के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार दिया गया। और ये भी आपको ध्यान देना है, उन्हें भारत सरकार द्वारा 2005 में पद्म भूषण तथा 2013 में गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। शायद ये प्रश्न आपको कोई न बताया होगा किसी भी यूट्यूब चैनल में, किसी भी स्टडी में, शायद हो सकता है 90% चांस से नहीं पता होगा, नहीं बताया होगा, लेकिन मैं बता देता हूँ। चंडी प्रसाद भट्ट को भारत सरकार ने 2005 में पद्म विभूषण पुरस्कार और 2013 में गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया। ये प्रश्न नवनिर्मित बन सकता है, क्रिएटिव प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा। पांचवा प्रश्न देख लेते हैं क्या है दोस्तों, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? आदिवासी विवाह प्रथा से है, वृक्षों को काटने से बचाने से है, मत्स्य संरक्षण से है, या जल संरक्षण की बात करेंगे। आपका कमेंट क्या कहता है, आपका फीडबैक क्या कहता है, सभी कमेंट करेंगे। चिपको आंदोलन दोस्तों किससे संबंधित है? चिपको आंदोलन की जब भी बात करते हैं वृक्षों को काटने को बचाने से संबंधित है। Option number B is the right answer, correct answer. जी हाँ, छठवां प्रश्न जो आपका स्कोर क्या कर सकता है, बढ़ा सकता है, आपकी सिलेक्शन की ओर ले जा सकता है। मैती आंदोलन कब शुरू हुआ था? वर्ष उन्नीस सौ चौरासी, वर्ष उन्नीस सौ नब्बे, वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे, वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे। हो सकता है नब्बे से लेके या इनमें से सभी का किसी न किसी का डेट ऑफ बर्थ है। जी हाँ, किसी न किसी का डे, डेट ऑफ बर्थ लिखा हुआ है या किसी न किसी का जन्मदिन लिखा हुआ है, चारों। लेकिन मैती आंदोलन, जी हाँ, मैती आंदोलन की जब भी बात की जाती है 1994 की बात करेंगे। Option number C is the right answer, correct answer. One संरक्षण के लिए कल्याण सिंह रावत ने, ध्यान दीजिएगा, वन संरक्षण के लिए कल्याण सिंह रावत ने मैती आंदोलन वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ किया। यहाँ से दो प्रश्न और बनते हैं।
ठीक है, मैती आंदोलन किसके लिए किया गया? तो वन संरक्षण के लिए किया गया। और मैती आंदोलन किसने प्रारंभ किया था? तो कल्याण सिंह रावत ने प्रारंभ किया था। कब प्रारंभ किया था? उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ किया था। उत्तराखंड के चमोली जनपद का मैती आंदोलन चमोली जिले के राइका ग्वालदम में जीव विज्ञान के प्रवक्ता रहे हैं कल्याण सिंह रावत ने किया था। सातवां प्रश्न दोस्तों आपके स्क्रीन पर है। मैती आंदोलन दोस्तों किससे संबंधित है? पर्यावरणीय संरक्षण हेतु भावात्मक आंदोलन, जमींदारों जमींदारों द्वारा शोषण होना, या अंग्रेजों के अत्याचारों के विरुद्ध होना, या लगान का बहिष्कार करना। सभी प्यारे मित्र जानते हैं मैती आंदोलन किससे संबंधित है। मैती आंदोलन जो है यह पर्यावरणीय संरक्षण हेतु भावात्मक आंदोलन था। पहला option correct answer right answer हो जाएगा। I think सभी प्यारे मित्र वीडियो को एक बार दिल से लाइक करें। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। एनर्जी डाउन नहीं करना है, एनर्जी एनर्जी को बरकरार रखना है, ठीक है। और यह एनर्जी बरकरार रहेगी, सिलेक्शन में काम आएगी दोस्तों। जी हाँ, आठवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। भारत का पहला पूर्ण जैविक कृषि वाला राज्य कौन सा है? मणिपुर, सिक्किम, केरल, अरुणाचल प्रदेश। चार महत्वपूर्ण राज्य आपके दिए गए हैं। जी हाँ, चार महत्वपूर्ण राज्य। जी हाँ, मणिपुर, सिक्किम ये पूर्वी राज्य है और केरल सभी लोग जानते हैं। <coughs> केरल हमारा क्या आता है, दक्षिण पश्चिम की बात कर रहे हैं। भारत का पहला पूर्ण जैविक कृषि वाला राज्य, आपका कमेंट कहता है कि ऑप्शन नंबर बी की बात कर रहे हैं, सिक्किम की बात कर रहे हैं। बिल्कुल सही जवाब है आपका। भारत का पहला पूर्ण जैविक कृषि वाला राज्य सिक्किम है। राज्य में तकरीबन पचहत्तर हजार हेक्टेयर कृषि भूमि में टिकाऊ कृषि भूमि करके सिक्किम भारत का पहला पूर्ण जैविक राज्य बन गया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 18 जनवरी 2016 को गंगटोक में इसकी घोषणा की थी। नौवां प्रश्न दोस्तों आपकी स्क्रीन पर है। भारत का पहला जैविक राज्य की बात कर रहे हैं, केरल, मणिपुर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश। हमने पिछले क्वेश्चन में देखिए ये जो प्रश्न बनते हैं, इसलिए हमने ये जो डिफिनेशन है दोस्तों पूरा इसलिए बताते हैं, यहाँ से तीन से चार, दो से तीन प्रश्न बन जाते हैं, मतलब एक ही क्वेश्चन में दो तीन प्रश्नों का नॉलेज, क्योंकि अगर ये प्रश्न नहीं आया लेकिन इससे रिलेटेड प्रश्न आएगा तो भी आपसे बनेगा। इसीलिए बोलते हैं यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। आपका परिवार है, our family है, टीटी परिवार है। लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें, सपोर्ट करते रहें। तो भारत का पहला जैविक राज्य की बात करेंगे, सिक्किम की बात करेंगे। जी हाँ। दसवां प्रश्न है, गोडवड़ को राज्य का पक्षी दर्जा कब मिला था? तो गोडावण को राज्य का पक्षी दर्जा, अब ये गोडावण राज्य किस राज्य को मिला था यहाँ पे लिखना चाहिए, राजस्थान की बात करेंगे, ठीक है। गोडवड़ को राज्य, गोडवड़ जो है राज्य पक्षी किस राज्य का है? राजस्थान का है। और इसको कब मिला था? तो इसको दोस्तों उन्नीस सौ इक्यासी में राज्य, राजस्थान राज्य के पक्षी का दर्जा मिला था, राज, राजकीय पक्षी का दर्जा, गोडवड़ की बात करेंगे, ठीक है, उन्नीस सौ इक्यासी मिला। और राजस्थान का राज पक्षी गोडवाड़ का वैज्ञानिक नाम अगर पूछा जाए तो क्या है? आर्डियोटिस नाइग्रीसेप्स की बात करेंगे। और राजस्थान में राष्ट्रीय मरुद्यान जैसलमेर, शोंकलिया, अजमेर और शोरसन में ही पाए जाते हैं, सारी चीज़ें हैं। सोन चिड़िया, सोन चिड़ैया जिसे बोलते हैं, ठीक है, महाशारंग, घोघार, हुकना आदि इनके उपनाम भी हैं। तो सोन चिड़ैया जो कहते हैं एक, एक कहाँ की है तो सभी लोग जानते हैं। गोडवाड़ को इसके उपनाम है, सोन चिड़ैया के नाम से जाना जाता है। सोन चिड़िया के महाशारंग, घोघार, हुकना आदि नाम के जाना जाता है। यह राजस्थान का राजकीय पक्षी है। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश का राज्य पक्षी कौन सा है? मोर, दूधराज, हरियाल, गोंडवाड़। तो देखिए राष्ट्रीय पक्षी की बात करते हैं तो हमारा मोर नाम आता है, लेकिन अगर मध्य प्रदेश की बात करें, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन है तो वह हो जाएगा दूधराज। और सभी लोग बताएंगे कमेंट वाला, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन है? जी हाँ, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन है, नीचे कमेंट करेंगे। उत्तर प्रदेश, यूपी की बात करेंगे, यूपी का राजकीय पक्षी कौन है? राजस्थान का जान लिया आपने, एमपी का जान लिया, यूपी का कौन सा राजकीय पक्षी है, सभी कमेंट करेंगे। अगला प्रश्न है दोस्तों, तितली का वैज्ञानिक नाम पूछा गया, मस्का डेमेस्का, ऑक्सीमेंट, ट्यूनिफ्लोरम, एपिस या एक्विस असिनस की बात करेंगे तो सी ऑप्शन को लॉक किया जाए। जी हाँ, तितली का वैज्ञानिक नाम सी ऑप्शन एपिस की बात करेंगे। तेरहवां प्रश्न है, आपको पता है टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन का यह प्रैक्टिस सेट रहेगा, NCERT के पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट नंबर फोर है। डेली आपको बीस प्रश्न मिलेंगे। जी हाँ, कब तक मिलेंगे? पाँच सौ प्रश्न जब तक हो ना जाएंगे, एमसीक्यूज प्रैक्टिस सेट आपके क्वेश्चन कंप्लीट ना हो जाएंगे, आपका सिलेबस, आपका कंसेप्ट क्लियर ना हो जाएगा और सिलेक्शन में जो हमने थर्टी ऑफ थर्टी का सपना देखा वो जरूर करेंगे। साथ साथ पेडागॉजी, शिक्षा शास्त्र के भी क्वेश्चन करेंगे। भारत में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य गोवा, महाराष्ट्र, केरल, मिजोरम। अब आपको कमेंट करना, बहुत ही आसान प्रश्न है और इस प्रश्न को कहीं से खोजिए, कमेंट कीजिए। भारत में सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या वाला राज्य कौन सा, अब आपको कमेंट करके बताना है। ठीक है, I think आप लोग समझ गए होंगे। अब देखते हैं दोस्तों अगला प्रश्न, जैव विविधता शब्द की रचना किसने की थी? बीपी सिंह, कार्ल मोबियस ने, सर एजी टेंसले ने, वाल्टर जी रोजने की बात करेंगे। जैव विविधता शब्द की रचना किसने की थी? एक ही जवाब, एक ही ऑप्शन आएगा। हम बात कर रहे हैं वाल्टर जी रोजने, रोजेन की बात कर रहे हैं। जैव विविधता जो शब्द है इसकी रचना करने वाले सर्वप्रथम बात कर रहे हैं वाल्टर जी रोजेन की बात करेंगे। और आपको पता है रेड बुक, लाल लाल एक बुक है, रेड डाटा बुक आपने सुना होगा। ये दोस्तों किससे संबंधित है? एक प्रश्न जरूर आपके एग्जाम पर आता है। विदेशी प्रजातियों की जानकारी से, आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण प्रजातियों के, लुप्त प्राय प्रजातियों की जानकारी या सभी पौधे व जानवरों की प्रजाति। रेड मतलब होता है खतरा, रेड का मतलब होता है खतरा। ठीक है, अगर रेलवे में देखते होंगे रेड लाइट जलती मतलब ट्रेन स्टॉप हो जाएगी, खतरा है, रुक जाएगी। ठीक है, गाड़ी में देखते हैं जब रेड जो मतलब नाइट में जब हम गाड़ी या कार कुछ भी देखते चलाते हैं तो पीछे वाले का इशारा हम दिखता नहीं, वो लाइट से ही पता चलता है। अगर रेड लाइट है मतलब ये गाड़ी धीमी हो रही तो पीछे वाला भी धीमा कर लेता है। मतलब रेड का बहुत ही यहाँ पे चीज़ें हैं, रेड और ग्रीन ये कलर बहुत ही पॉपुलर कलर है। तो रेड डाटा बुक की जब भी बात करते हैं तो लुप्त प्राय प्रजातियों की जानकारी के लिए एक लाल किताब बनाई गई है। दुनिया की प्रथम रेड डाटा बुक 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को प्रकाशित हुई थी। प्रश्न बन सकता है दुनिया की प्रथम रेड डाटा बुक कब प्रकाशित हुई थी दोस्तों? 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को प्रकाशित हुई थी। और वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ से प्राकृतिक संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय संघ विलुप्त प्राय असुरक्षित तथा दुर्लभ जीवों तथा पादपों से संबंधित रेड डाटा बुक जारी करता है। एक ध्यान दीजिएगा, 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को सर्वप्रथम दुनिया का रेड डाटा बुक प्रकाशित किया गया था, 1 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर। याद रखिएगा प्रश्न को। अगला प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है रेड डाटा बुक में जो है किसके आंकड़े होते हैं? विदेशी प्रजातियों के। तो ऑप्शन नंबर भी होगा, सिंपल सी बात है। प्रश्न वही है लेकिन थोड़ा सा ऑप्शन को चेंज कर दिया गया है, लेकिन हमारा करेक्ट ऑप्शन वही होगा, सभी जानते हैं लुप्त प्राय प्रजातियां, लुप्त या विलुप्त दिया जाए, ठीक है। I think आप लोग समझते हैं, ज्ञानी है, सर्वज्ञ व्याख्याता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, गोमर्डा अभयारण्य कहाँ पर है? धमतरी जिले में, रायपुर जिले में, रायगढ़ जिले में या सरगुजा में? तो देखिए सभी को बता देता हूँ, गोमर्डा अभयारण्य राजस्थान राज्य पर है और राजस्थान के किस जिले में है? आपका कमेंट आ चुका है, रायगढ़ जिले की बात करेंगे। गोमर्डा अभयारण्य यह राजस्थान के रायगढ़ जिले की बात करेंगे और इसकी स्थापना 1975 में की गई थी। यह अभयारण्य 278 किलोमीटर में विस्तृत है, जहां पर बाघ, तेतुआ, सांभर, गौर, भालू आदि पाए जाते हैं और धमतरी जिला में सीता नदी अभयारण्य भी आपका यह स्थित है। अठारहवां प्रश्न कह रहा है कि भारत में गिद्धों की तेजी से घटती जनसंख्या का कारण क्या है, रीजन क्या है? भारत में देखते होंगे गिद्ध जो है, ठीक है, तेजी से घटते जा रहे हैं इनकी जनसंख्या, इसका कारण क्या है? इसका कारण डिक्लोफिनिक दवा का अत्यधिक प्रयोग है, जानवरों की कम मृत्यु दर है, ये जानवरों की अधिक मृत्यु दर है या स्वच्छता। अगर कम मृत्यु दर होगा तो भैया जनसंख्या घटेगी, ये ठीक है, घटेगी कैसे? बढ़ना चाहिए, यानी कि उत्पादन ज़्यादा और खपत कम हो रहा है, ठीक है, सभी लोग जानते हैं, जन्म ज़्यादा मृत्यु दर कम होगी, मृत्यु दर कम होना मतलब वृद्धि होना, लेकिन यहाँ पर घटने की बात कह रहा है, अर्थात भारत में गिद्धों की तेजी से घटने का जो कारण है, रीजन है, वह दोस्तों डिक्लोफिनिक दवा का अत्यधिक प्रयोग कर रहे हैं। भारत में जो है गिद्धों की तेजी से जो कम हो रहा है आबादी, ये समस्या की बात है, क्योंकि देश में गिद्धों की आबादी 60 मिलियन 1990 में अब कम होकर चालीस हजार हो चुकी है, 2016 की बात कर रहे हैं, 60 मिलियन से चालीस हजार तक की बात कर रहे हैं। और Bombay natural history society BNHS के विश्लेषण के अनुसार डिक्लोफिनिक का एक पशु चिकित्सा में उपयोग भारत में गिद्धों के लिए यह मुख्य खतरा बन चुका है। ये किस पर उपयोग होता है? पशु चिकित्सक में उपयोग किया जाता है।
ओजोन परत का संकेंद्रण किस मंडल पर है दोस्तों? समताप मंडल, आयन मंडल, मध्य मंडल, बहिर्मंडल। सभी कमेंट करें। जी हाँ, आपका कमेंट, आपका फीडबैक इंतजार रहता हमेशा के लिए, रिप्लाई के लिए कमेंट करते रहें, फीडबैक करते रहें। प्रश्न का उत्तर आ चुका है, ओजोन परत का संकेंद्रण किस मंडल पर है? आपका जवाब आएगा समताप मंडल। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं स्ट्रेटोस्फीयर की बात कर रहे हैं। निचले भाग में पृथ्वी की सतह के ऊपर लगभग 10 से 50 किलोमीटर की दूरी तक यह पाई जाती है। दूसरी क्षोभ मंडल के ऊपर पाया जाता है और यह सूर्य की अल्ट्रावायलेट किरणों को पृथ्वी तक आने से रोकता है दोस्तों। और इस प्रैक्टिस सेट का अंतिम प्रश्न बीसवां प्रश्न है, हरित जलवायु कोष, जी हाँ जीसीएफ, ध्यान दीजिएगा, हरित जलवायु कोष जीसीएफ जो है क्या है? यह पर्यावरण धन कोष है, ये जलवायु परिवर्तन सम्मेलन है, जलवायु परिवर्तन प्रक्रिया की बात कर रहे हैं, ये जलवायु वित्त बैंक की बात करेंगे। सभी कमेंट करें, हर एक भाई, हर एक बहन, हर एक गृहिणी जिनका सपना है अध्यापक अध्यापिका बनना, शिक्षक बनना, सभी कमेंट करेंगे। हरित जलवायु कोष जीसीएफ क्या है दोस्तों? आपका जवाब आ चुका है, आपका कमेंट आ चुका है। हम बात करें जलवायु परिवर्तन सम्मेलन की बात करेंगे, ऑप्शन नंबर बी की बात कर रहे हैं। हरित जलवायु कोष क्या है? यह जलवायु परिवर्तन में सम्मेलन की बात करेंगे। हरित जलवायु कोष 29 नवंबर से 10 दिसंबर 2010 तक मैक्सिको के कानकुन में आयोजित एक संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन uni U N F triple C C O P sixteen में पहली बार हरित जलवायु कोष की स्थापना का प्रस्ताव रखा गया था। तो दोस्तों टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन आपको कैसे लगे? पर्यावरण की बात करेंगे, environment स्टडी जो कि NCERT के पैटर्न पर है, आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है। और हमारा जो ये क्वेश्चन रहते हैं सिलेक्टेड क्वेश्चन थर्ड क्लास से लेकर टेंथ क्लास तक का पूरा कंक्लूजन रहता है, ठीक है। आपके NCERT की जो बुक है ये निचोड़ किया जाता है, तैयार किया जाता है, क्वेश्चन को निकाला जाता है, तब तक फिर आप तक पहुंचाया जाता है। यानी कि मेहनत से मिलते हैं, इस मेहनत का फ़ायदा उठाइए, तैयारी कीजिए और सिलेक्शन पाइए, सपना पूरा कीजिए। साथ ही साथ दोस्तों नोट्स पीडीएफ फाइल भी अब आप लोग फ्री में प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि ये राष्ट्रहित में टीटी परिवार है, आपका परिवार है। तो जाइए टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, लिंक दे दिया गया है। व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक दिया गया है, ठीक है। वहाँ पर नोट्स पीडीएफ फाइल सब कुछ आप लोग प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर जरूर फॉलो करें, आपको लिंक दे दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, सर्च करें Jaiswal Coaching Center, तो आपको ऑल ऑफ मिल जाएगा आपका परिवार। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास पे। धन्यवाद सभी का, इसी तरह सपोर्ट करते रहें, लाइक शेयर कमेंट करते रहें। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।